हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। जैसे कि आप सबके बहुत से कमेंट्स आए हैं कि मैम मेरे बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है, अब डिलीवरी में कितना टाइम लगेगा, मेरी डिलीवरी कब होगी। कई लोग कहते हैं कि मेरा थर्टी सेवन वीक हो गया है, मेरी डिलीवरी अभी तक नहीं हुई, थोड़ा टाइम ज़्यादा निकलने लगता है और आप लोग परेशान होने लगते हैं कि डिलीवरी कब होगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि जब आपका बच्चा गर्भ में हेड डाउन कर लेता है तो कितने दिन बाद फिर आपकी डिलीवरी होती है और बच्चा कब हेड डाउन करता है, क्यों ज़रूरी होता है बच्चे का हेड डाउन करना। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है आप सबके लिए, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटी है उसको भी दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप सबको पता है कि बत्तीस से छत्तीसवें हफ्ते तक बच्चा head down position में आ जाता है। कई महिलाओं में बच्चा डिलीवरी के टाइम भी head down position में आता है। मतलब कि सभी महिलाओं का हेड डाउन करने का जो प्रोसीजर होता है बच्चे का बिल्कुल अलग होता है। बहुत सी महिलाओं का सेवन मंथ में ही बच्चा हेड डाउन कर लेता है, कई महिलाओं का बच्चा एट मंथ में करता है, कई महिलाओं का नाइन मंथ में करता है और बहुत सी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनका बच्चा डिलीवरी के कुछ दिन पहले ही हेड डाउन कर लेता है। तो इस ये कहना बहुत मुश्किल है कि कब किसका बच्चा head down position में आएगा, ठीक है, क्योंकि head down position जो बच्चे की होती है वो नेचुरली होती है। बच्चे का विकास जब लास्ट के महीनों में पूरा हो जाता है तो बच्चे की जो सबसे हैवी चीज़ होती है वो ग्रेविटी की वजह से नीचे आना शुरू हो जाती है, जो कि सर होता है। तो सबसे पहले बच्चा अपना सर नीचे करता है। क्यों ज़रूरी होता है बच्चे का head down position में आना? तो फ्रेंड्स, जब आपका बच्चा head down position में आ जाता है तभी आपकी normal delivery पॉसिबल हो पाती है। अब चाहे वो डिलीवरी के टाइम पे आए या सातवें आठवें महीने में ही आ जाए, ठीक है। जब बच्चा head down position में आएगा तो आपका जो सर्विक्स है उस पर जोर पड़ेगा, सर्विक्स का मुंह खुलेगा, तभी जाके आपकी normal delivery पॉसिबल हो पाएगी। normal delivery के लिए बच्चे का head down position में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बच्चे के head down position को cephalic position भी बोला जाता है, जिसमें क्या होता है कि बच्चे का जो सर होता है वो नीचे होता है और चेहरा आपकी पीठ की तरफ होता है। ये बच्चे की डिलीवरी की सेफ पोजीशन मानी जाती है। इसमें डिलीवरी में बिल्कुल समय नहीं लगता, जल्दी डिलीवरी भी हो जाती है और सुरक्षित तरीके से भी आपका बच्चा बाहर आ जाता है। जिन महिलाओं का आठवां महीना पूरा हो गया है, नौवां महीना भी पूरा होने वाला है और बच्चे ने अगर अभी तक हेड डाउन नहीं किया है तो उसके लिए मैंने चैनल पर एक वीडियो बनाया हुआ है आप सबके लिए। आप मेरे चैनल पर जाइए, विजिट कीजिए कि गर्भ में बच्चे का हेड डाउन कैसे कराएं, उस चीज़ के लिए आपको क्या क्या करना चाहिए। साथ में उसके कुछ लक्षण भी मैंने बताए हुए हैं कि जब आपका बच्चा हेड डाउन कर लेता है तो आपको कैसा फील होता है, उस टॉपिक पर भी वीडियो है, आप जाके डिटेल में वो वीडियो देख सकते हैं।
अब बात करते हैं कि जब आपका बच्चा गर्भ में head down position में आ जाता है तो delivery में कितना समय लग जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका कोई क्लियर टाइम नहीं होता है, आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मोस्टली delivery का जो टाइम होता है वो बयालीस वीक तक का होता है। मतलब बयालीस वीक लास्ट एक टाइम पीरियड होता है जब आपका बच्चा जन्म ले सकता है, ठीक है। तो आपको बयालीस वीक तक तो वेट करना ही चाहिए। इससे पहले आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि सैंतीसवां हफ्ता हुआ तो आप टेंशन में आ गए, बच्चा कब होगा, बच्चा कब होगा। तो आपको बयालीस वीक तक तो वेट करना ही करना है। ये कोई नहीं बता सकता फ्रेंड्स, यहाँ तक कि डॉक्टर भी आपको चेक करके नहीं बता सकता कि आपकी delivery कब होने वाली है, क्योंकि ये नेचुरल तरीके से होता है। नेचुरली आपको पेन आते हैं, नेचुरली बच्चा इंगेज होता है, तब आपकी normal delivery हो पाती है। अब हेड डाउन का ये मतलब नहीं होता कि बच्चा सीधा आ गया है और अब डायरेक्ट आपकी delivery हो जाएगी। हेड डाउन के बाद भी बच्चे को काफ़ी प्रोसीजर से गुजरना पड़ता है normal delivery के लिए। बच्चा हेड डाउन में आएगा, फिर धीरे धीरे गर्भाशय ग्रीवा में फिक्स होगा, उसके बाद फिर normal delivery हो पाती है। इसलिए थोड़ा टाइम लग सकता है, तो आपको अभी बयालीस वीक तक वेट करना चाहिए। बयालीस वीक मतलब कि आपकी ई डी डी तक के एक हफ्ते बाद तक भी आप वेट कर सकते हैं delivery के लिए, इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं होती है। लेकिन अगर आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन है तो आपको इकतालीस वीक तक ही वेट करना चाहिए, मतलब अपनी delivery डेट तक ही वेट करना चाहिए। बहुत से लोगों के माइंड में कंफ्यूजन होता है कि अल्ट्रासाउंड की ई डी डी हम माने या जो डॉक्टर ने दी है वो माने। तो फ्रेंड्स, आपको अल्ट्रासाउंड की ई डी डी पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहिए। अल्ट्रासाउंड की ई डी डी जो होती है, मतलब delivery डेट जो होती है, वो जंप करती रहती है, फ्रैक्चुएट होती रहती है। जितने आप अल्ट्रासाउंड कराएंगे उसमें अलग अलग आपको शो होगी, इसलिए आप कंफ्यूज मत होइए। जो डॉक्टर ने आपको डेट दी है, जो आपके हॉस्पिटल स्लिप पे जो लिख कर दी है ई डी डी, आप उसी को लेकर चलें, क्योंकि वो एल एम पी के अकॉर्डिंग डॉक्टर देती है, तो वही आपको लेकर चलना है। अल्ट्रासाउंड की ई डी डी आपको लेकर नहीं चलना है, मैं बार बार आपको हर वीडियो में बताती हूँ, ठीक है। अब अगर आपकी pregnancy में सब कुछ नॉर्मल रहा, आपकी पूरी pregnancy स्मूथली चलती आ रही है, तो आपको टेंशन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, normal delivery आपकी हो जाएगी। क्योंकि हो सकता है अभी बच्चे ने हेड डाउन नहीं किया तो delivery के टाइम बच्चा head down position में आ जाए, इसलिए घबराएं नहीं और ना ही बिल्कुल जल्दबाजी करें। बयालीस वीक तक का वेट करें, ठीक है। उसके बाद भी अगर आपको लेबर पेन नहीं आ रहा है तो अपने डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर को दिखाएं, डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो डॉक्टर क्या करेंगे कि आपको आर्टिफिशियल लेबर पेन लाकर आपकी delivery कर देंगे। अगर पॉसिबल हुआ तो normal delivery ही करेंगे और अगर नहीं हो पाया तो सी सेक्शन delivery करेंगे, ठीक है। तो इसमें आप टेंशन ना लें, बस बयालीस वीक तक वेट करें, उसके बाद वेट ना करें, क्योंकि फिर बच्चे के लिए रिस्की हो सकता है। I hope friends आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, अब आप कंफ्यूजन में बिल्कुल नहीं रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप सबसे, चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए। पास में जो घंटी है उसको भी दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं, bye bye, take care, thank you so much.